नमस्ते दोस्तों, मैं ओपी गहलोत। हम लोग सामान्य ज्ञान gk के 5000 सवालों की एक सीरीज कर रहे हैं। इवन पाँच नहीं, 5000 नहीं, 10 से 15000 सवाल हमारे तैयार होंगे अगर हम इस सीरीज को अच्छे से करते हैं तो। इसके दो पार्ट हम पहले कर चुके हैं, पार्ट एक और पार्ट दूसरा हम दो पहले कर चुके हैं। आज हम इसका तीसरा पार्ट करेंगे। तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए और सभी पार्ट को आराम से देखेंगे और इन सवालों के साथ जो एक्स्ट्रा सवाल बन रहे उनको भी हम साथ-साथ में करेंगे। तो कुल मिलाकर के आपके 15,000 सवाल जो है वो तैयार हो जाएंगे और आने वाले exam में डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा ये सवाल फ़ायदा करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला सवाल देखिए, किसके अभाव में बर्फ पर चलना कठिन होता है? तो बर्फ पर हम चल नहीं पाते हैं, हम फिसल जाते हैं, तो इसमें किसका अभाव होता है? घर्षण का अभाव होता है। बर्फ पर घर्षण नहीं पाया जाता है, इसलिए हम लोग फिसल जाते हैं। तो इसका मतलब जहां पे घर्षण कम होगा वहां पर हम चल नहीं पाएंगे। इसका मतलब ब्रेक लगाने के लिए क्या जरूरी है? घर्षण जरूरी है। तो बर्फ पर घर्षण नहीं होता है, इसलिए हम बर्फ पर आसानी से चल नहीं सकते। दूसरा सवाल आपके स्क्रीन पे है, देखिए, किस राष्ट्रपति की मृत्यु सर्वप्रथम अपने कार्यकाल में हो गई थी? मतलब ऐसा कौन राष्ट्रपति था जो पद पर रहते हुए उनकी मृत्यु हो गई थी? तो ऐसे राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। ऐसे राष्ट्रपति कौन से? डॉक्टर जाकिर हुसैन थे भारत के राष्ट्रपति। और ये कितने नंबर के राष्ट्रपति थे? तीसरे नंबर के राष्ट्रपति थे जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। तो मैं अगर आपसे पूछूं भारत का पहला राष्ट्रपति कौन था, तो आप कहेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे, जो कि 1950 में राष्ट्रपति बने थे और कब तक रहे थे? उन्नीस सौ बासठ तक राष्ट्रपति रहे थे। और ये बिहार से थे। और इनका एक रिकॉर्ड ये भी था कि भारत के अब तक के सबसे ज्यादा समय तक राष्ट्रपति रहे थे, लगभग 12 साल तक ये राष्ट्रपति रहे थे। दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो उन्नीस सौ बासठ में बने थे और 1967 तक रहे थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। फिर तीसरे राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर जाकिर हुसैन बने थे तीसरे राष्ट्रपति। और कब बने थे? 1967 में। और हम जानते हैं कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? 5 साल होता है। इनको 5 साल तक रहना चाहिए था, लेकिन 1969 में इनकी डेथ होने की वजह से ये 2 साल तक ही रहे थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो अपने पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी इनकी। तो इस सवाल से हम इतना सीख सकते हैं। तो जितने भी सवाल के साथ एक्स्ट्रा सवाल बनेंगे उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो आप gk को इसी तरह से हमें पढ़ना है, एक सवाल के साथ हम कितने सवाल ज्यादा कर सकते हैं वो आपको वहां पे बेनिफिट करेगा exam के अंदर। तो तीसरा सवाल देखिए, किनका सामान्य नाम न्यूक्लियॉन्स है? न्यूक्लियॉन्स किसे कहा जाता है? तो इस सवाल पे हम लगभग 6 से 7 सवाल पढ़ेंगे।
तो देखो, जो अणु होता है वो परमाणुओं से मिलकर के बनता है। जैसे पानी है, पानी के अंदर बहुत सारे अणु होंगे और जो अणु होंगे वो किससे मिलकर के बनेंगे? परमाणुओं से मिलकर के बनेंगे। तो मैं आपके सामने एक परमाणु बना देता हूं, इतना बड़ा परमाणु नहीं होता है, बहुत छोटा होता है, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए बनाता हूं कि ये परमाणु है। तो परमाणु के अंदर क्या होता है कि तीन कण होते हैं, एक तो होता है प्रोटॉन, एक होता है न्यूट्रॉन और एक होता है इलेक्ट्रॉन जो इसकी कक्षा में चारों ओर चक्कर लगाता है। तो कोई भी परमाणु जो होता है उसके तीन कण होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। अब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होता है इसी को न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। जो हमारा सवाल है कि न्यूक्लियॉन्स किसे कहेंगे, तो आप कहेंगे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। अब इसी पे सवाल बन सकता है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी, तो प्रोटॉन जो था उसकी खोज किसने की? रदरफोर्ड और गोल्डस्टीन ने मिलकर के की थी। रदरफोर्ड और गोल्डस्टीन ने मिलकर के प्रोटॉन की खोज की थी। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज करी थी। अब अगर मैं आपसे पूछूं इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की, तो इलेक्ट्रॉन की जो खोज की थी वो की थी जे जे थॉम्सन ने। इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने। तो कुल मिलाकर के हमारे इतने सवाल बन सकते हैं। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स को क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन्स के नाम से जाना जाता है। तो तीसरे सवाल का हमारा आंसर हो गया न्यूक्लियॉन्स। अब चौथा सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा, किसने सत्या सत्या आश्रम और श्री पृथ्वी वल्लभ की उपाधि धारण की थी? यह कौन राजा था जिसने सत्या आश्रम और श्री पृथ्वी वल्लभ की उपाधि धारण की थी? तो पुलकेशित द्वितीय ने धारण की थी। किसने की थी? पुलकेशन द्वितीय ने यह उपाधि धारण की थी। और पुलकेशन द्वितीय की एक उपाधि कल हमने पढ़ी थी, पार्ट दो में हमने एक सवाल किया था कि पुलकेशी द्वितीय ने हर्षवर्धन को हरा करके परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इसका मतलब पुलकेशी द्वितीय की तीन उपाधियां हमें याद होनी चाहिए। एक तो सत्याश्रय, एक होगी श्री पृथ्वी वल्लभ और एक परमेश्वर हमने पहले पढ़ी थी, हर्षवर्धन को हरा करके उसने परमेश्वर उपाधि धारण करी थी। और ये पुलकेशी द्वितीय जो था एक चालुक्य वंश का शासक था। और चालुक्य वंश कहाँ का है? बादामी का है, दक्षिण भारत के ये वंश है, बादामी, बादामी का चालुक्य वंश था। और सबसे ताकतवर यह शासक था बादामी के चालुक्य वंश का, पुलकेशी द्वितीय। तो इस सवाल से हम इतना सीख सकते हैं। पांच नंबर सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पे है, किसने लिखा निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल? तो ये लिखा था भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। किसने लिखा था? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा था। अपनी भाषा को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने लिखा, लिखा था भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। तो इस सवाल का जवाब हो गया भारतेंदु हरिश्चंद्र। अब अगला सवाल देखिए, छठा नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पे है, पृथ्वी की किस परत का निर्माण सिलिका और एल्यूमिनियम से हुआ है? तो इस सवाल से भी हम लग, लगभग सात से आठ सवाल सीख सकते हैं। मैं आपके सामने एक पृथ्वी बना रहा हूं, मान लो ये पृथ्वी है।
कल हमने पार्ट दो के अंदर पढ़ा कि भूमध्य रेखा का व्यास कितना होता है पृथ्वी का, बारह हजार सात सौ छप्पन होता है। ध्रुवीय का कितना होगा अगर आपको याद है तो बारह हजार सात सौ चौदह होता है। तो इस तरह से हम रिलेट कर करके पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। अगर आप सब पार्ट को आराम से सुनते हैं, जब टाइम मिले ईयरफोन डाल दीजिए और उनको सुनिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा exam में फ़ायदा होगा। तो इस तरह से हम करें। अब मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में। ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी की जो ऊपरी सतह होती है इसको कहा जाता है सियाल। तीन, तीन भागों में इसको बांटा गया है। तो ऊपरी जो होगी उसको कहेंगे सियाल, सियाल कहते हैं, या फिर भूकंप के आधार पर अगर इसको बांटा जाता है तो ऊपरी पृष्ठ को क्रस्ट के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? क्रस्ट, या फिर हिंदी के अंदर इसको कहते हैं भूपरपट्टी कहते हैं। ऊपरी परत जो होती है उसे क्रस्ट या भू पर पट्टी कहते हैं। अब सियाल, इसको ऊपरी परत को सियाल भी कहते हैं, क्रस्ट भी कहते हैं और हिंदी में भूपट्टी भी कहते हैं। अब सियाल से पता चल गया कि इसके अंदर सिलिका और एल्यूमिनियम ज्यादा पाया जाएगा और ऑक्सीजन तो पाया जाएगा ही जाएगा। तो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन ही पाया जाता है क्रस्ट के अंदर। अब दूसरी जो होती है उसे कहते हैं सीमा। दूसरी जो परत होती है उसे क्या कहते हैं? सीमा। सीमा का मतलब हो गया आपका सिलिका और मैग्नीशियम पाया जाएगा। एम ए का मतलब मैग्नीशियम। और जो और अगर इसको भूकंप के आधार पर क्या कहा जाता है, इसको मेंटल के नाम से जाना जाता है। भूकंप के आधार पर इसको क्या कहेंगे? मेंटल कहेंगे। और तीसरी जो होती है उसे कोर कहा जाता है भूकंप के आधार पर, और अगर तत्व के आधार पर कहा जाता है निफे। तत्व के आधार पर क्या कहते हैं? निफे कहते हैं। इसका मतलब इसमें निकल और फेरस पाया जाएगा। तो इसको छोड़िए, आप वापस इनको आराम से सीखते हैं। तो एक तो हमारा था सियाल, एक हमारा था सीमा, और एक हमारा क्या था? निफे था। तो इससे बाहर इससे सवाल कभी भी नहीं बनेगा। सियाल, सीमा और निफे। सबसे अंतिम वाला कौन सा हो गया? निफे। तो सियाल में सिलिका और एल्यूमिनियम पाया जाएगा और ऑक्सीजन तो साथ में हो गई होगा। सीमा, सीमा के अंदर सिलिका और मैग्नीशियम पाया जाएगा, ऑक्सीजन तो साथ में हो गई होगा। निफे के अंदर निकल और फेरस पाया जाएगा, इसमें ऑक्सीजन नहीं होगा, ये ध्यान रखना। अब इन्हीं को भूकंप के आधार पर अन्य नाम दिया गया है, जिसमें एक होता है क्रस्ट। क्रस्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? भू पर पट्टी कहते हैं। और सीमा वाले को कहते हैं मेंटल। क्या कहते हैं? मेंटल। और सबसे अंतिम जो होता है कोर होता है। और ये कोर जो होता है ना, उसमें द्रव होता है, कुछ द्रव से मिलकर के ये कोर का निर्माण होता है। तो कई सारे सवाल हमारे यहाँ पे हल हो जाते हैं। तो ये सवाल था हमारा कि पृथ्वी की किस परत का निर्माण सिलिका और एल्यूमिनियम से होता है, तो सियाल का हुआ है। तो इसका मतलब किसका हुआ है? क्रस्ट का हुआ है, भूपट्टी का हुआ है, आप कह सकते हैं। सात नंबर सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पे है, मानव शरीर का सबसे वयस्कतम अंग कौन सा होता है? तो सबको पता है मानव शरीर का सबसे वयस्कतम अंग कौन सा होता है? हृदय जो होता है वो मानव शरीर का सबसे वयस्कतम अंग है। आठ नंबर सवाल देखिए, भारतीय निर्यात की तीव्र प्रसारण में सहयोग देने वाला एक मुख्य कारक क्या है? भारतीय निर्यात के तीव्र प्रसारण में, ये इकोनॉमिक्स का सवाल है, तो तीव्र प्रसारण अगर निर्यात का करना है तो निर्यात का विविधीकरण की थ्योरी लगाते हैं। निर्यात का विविधीकरण, विविधीकरण। अब निर्यात का विविधीकरण होता क्या है? विविधीकरण का मतलब होता है नए उत्पाद बनाओ, नए बाजार का निर्माण करो और मुनाफा कमाओ, ये होता है विविधीकरण। तो ज्यादा निर्यात आपको करना तो आपको नए बाजार ढूंढने पड़ेंगे। जैसे अमेरिका की बहुत सारी कंपनियां अब बाजार ढूंढती है तो कहां आती है? भारत के अंदर आती है, क्योंकि भारत में उसको एकदम नया बाजार मिल रहा है। तो ये निर्यात अगर बढ़ाना है, निर्यात का प्रसार करना है, तो निर्यात के विविधीकरण का नियम लगाया जाता है, ये मुख्य कारक होता है। नौ नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आप देखिए, बादामी या बादामी या वातापी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक महान राजा कौन था? ये तो हमने पहले ही कर दिया है। कौन था? पुलकेशी द्वितीय था। पुलकेशी द्वितीय था बादामी का सबसे महान राजा था। फिर दस नंबर सवाल देखिए, अबेलो नसानी अब न नसो पर तुलसीदास की किस कृति में मिलती है? अबेलो नसानी अब न नसो ये मिलती है विनय विनय पत्रिका के अंदर। किसके अंदर मिलती है? विनय पत्रिका के अंदर मिलती है, विनय पत्रिका। तो तुलसीदास की एक कतरी है, तुलसीदास की एक रचना है विनय पत्रिका, उसके अंदर मिलती है। रामचरितमानस भी किसका है? तुलसीदास का है। रामचरितमानस भी तुलसीदास का है। गीतावली किसका है? वो भी तुलसीदास का है। संकट मोचन वो भी तुलसीदास का है। पार्वती मंगल वो भी तुलसीदास का। तो कुछ करती आप याद रखें, रामचरितमानस सबसे इंपॉर्टेंट है और एक विनय पत्रिका है। तो ये किसके हैं? तुलसीदास के हैं। फिर अगला सवाल देखिए ग्यारह नंबर, रेबीज का टिक्का किसने बनाया? तो रेबीज का टिक्का तो किसने बनाया? लुई पाश्चर ने बनाया था। रेबीज का टिक्का लुई पाश्चर ने बनाया। सबसे कम उम्र में राष्ट्रपति पद को सुशोभित करने वाला व्यक्ति कौन था? तो सबसे कम उम्र में भारत के राष्ट्रपति बने थे नीलम संजीव रेड्डी। कौन बने थे? नीलम संजीव रेड्डी बने थे। नीलम संजीव रेड्डी सबसे कम उम्र में भारत के राष्ट्रपति बने थे। अब आपसे सवाल पूछा सकता है सबसे अधिक उम्र में भारत का राष्ट्रपति कौन बना था? तो उसका आंसर होगा वीवी गिरी। सबसे अधिक उम्र में भारत के राष्ट्रपति बने थे वीवी गिरी और सबसे कम उम्र में बने थे नीलम संजीव रेड्डी। तो ये दो सवाल आपके यहाँ पे तैयार हो गए। फिर अगला सवाल देखिए, तेरह नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि किसके मध्य हुई? इसका मतलब पुरंदर की संधि कब हुई थी? सोलह सौ पैंसठ में। पुरंदर की संधि हुई है सोलह सौ पैंसठ में। ये किस किस के बीच हुई? तो ये हुई है जयसिंह, जयसिंह व शिवाजी के बीच में पुरंदर की संधि हुई थी। और उसमें किसने कराई थी? औरंगजेब था उस समय शासक, सम्राट था औरंगजेब। जयसिंह व शिवाजी के मध्य हुई थी सोलह सौ पैंसठ में। जयसिंह कहाँ का शासक था? ये आमेर के शासक थे, जयपुर के कछावा वंश के शासक थे। और शिवाजी कहाँ के थे? महाराष्ट्र के थे। तो सोलह सौ पैंसठ में हुई है पुरंदर की संधि। फिर अगला सवाल देखिए चौदह नंबर, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि दी गई? जरी कलम की उपाधि सम्राट अकबर ने किसको दी? तो यहां पे दो सवाल बनते, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जरी कलम की उपाधि, और एक होता है सीरी कलम। ये क्या होता है? सीरी कलम की उपाधि। तो जरी कलम की उपाधि तो उन्होंने दी थी मोहम्मद हुसैन को। किसको दी थी? मोहम्मद हुसैन को। तो जरी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन को दी थी। ये कश्मीर के थे, इनके दरबारी कवि थे। जरी कलम की उपाधि दी है मोहम्मद हुसैन को। और सिरी कलम की उपाधि दी थी अब्दू, अब्दुस समद को दी थी, अब्दुस समद को। तो ये दोनों सवाल आप याद रखें, दोनों को साथ याद रखें ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं हो। जरी कलम की उपाधि अकबर ने दी थी मोहम्मद हुसैन को और श्री कलम की उपाधि दी थी अब्दुस समद को दी थी। दोनों सवाल आप साथ में याद रखेंगे। फिर अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है 15 नंबर सवाल। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, ये पंक्तियां किसने कही थी? ये कही थी मोहम्मद इकबाल ने। किसने कही थी? इकबाल ने कही थी, मोहम्मद इकबाल ने। फिर अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है 16 नंबर देखिए, पृथ्वी की किस परत को सियाल परत कहते हैं? ये तो अभी हमने पढ़ लिया, सियाल, सीमा और निफे। सियाल किसको कहते हैं? क्रस्ट को कहते हैं। भूपर पट्टी को सियाल कहा जाता है। फिर दूसरी जो होती है उसको क्या कहते हैं? मेंटल कहते हैं। और तीसरी जो होती है उसको कोर या क्रोड के नाम से जाना जाता है, जिसमें द्रव से बनी होती है तीसरी वाली कोर। तो ये हो गया सियाल किसे कहेंगे? भूपर पट्टी या क्रस्ट को कहेंगे। फिर अगला सवाल देखिए, कौन सहायक संधि को स्वीकार करने वाला भारत का पहला राजा था? तो सहायक संधियों को करवा कौन रहा था? वेलेजली करवा रहा था। वेलेजली सहायक संधियों को वेलेजली करा रहा था, जो सत्रह सौ अंठानवे से लेकर 1805 तक गवर्नर जनरल रहे थे भारत के। सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक इन्होंने सत्रह सौ अंठानवे में सभी रियासतों से सहायक संधियां करना शुरू कर दिया था। तो सबसे पहले सहायक संधि किसने की? तो सबसे पहले सहायक संधि की थी हैदराबाद के निजाम ने। किसने की थी? हैदराबाद के निजाम ने की थी, सबसे पहले सहायक संधि की थी। और अगर पूछा जाए राजस्थान में सबसे पहले सहायक संधि किसने की, तो भरतपुर के राजा ने की थी 1803 के अंदर। और सबसे ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है कि सहायक संधियां करवा कौन रहा था या जन्मदाता कौन है, तो लॉर्ड वेलेजली इसके जन्मदाता है। तो इस सवाल से हम बहुत सारे सवाल सीख सकते हैं। फिर आप देखिए अगला सवाल 18 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पे है, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहां स्थित है? भारतीय विदेश व्यापार संस्थान जो है वो आपका नई दिल्ली के अंदर है। कहां पे स्थित है? नई दिल्ली के अंदर है। नई दिल्ली के अंदर है विदेश व्यापार संस्थान भारत का, नई दिल्ली के अंदर। फिर अगला सवाल आप देखिए, किसको सिरी कलम की उपाधि से नवाजा गया? ये तो अभी हमने कर दिया है। सिरी कलम की उपाधि से नवाजा गया था अब्दुस समद को।
और एक सवाल था जरी कलम, जरी कलम से किसे नवाजा गया? मोहम्मद हुसैन को। तो आप इसको याद करिए ताकि आपको सवाल जब मिले एग्जाम में तो आप इसको आराम से कर सकते हैं। फिर बीसवां सवाल देखिए, वंदना के इन स्वरों में एक स्वर मेरा मिला दो, यह काव्य पंक्ति किस कवि ने कही थी? तो यह कही थी सोहन लाल द्विवेदी ने। किसने कही? सोहन लाल द्विवेदी ने कही थी। तो आप हमने जो अभी बीस सवाल किए हैं इनके अगर आप आंसर लिखना चाहते हैं तो ये आपके स्क्रीन पर आपको आंसर भी दिख जाएंगे, इनके आंसर आप यहाँ से देख करके लिख सकते हैं। तो इन सवालों को आप बार बार पढ़ो, ये सवाल आपके तैयार हो जाएंगे। और इनके साथ हमने जो एक्स्ट्रा सवाल किए उनको आप चाहो तो एक कॉपी में लिख करके याद कर सकते हैं। फिर देखिए आगे करते हैं हम, अगला पार्ट अपना करते हैं आज का। उसके अंदर पहला सवाल देखिए, कार या बस में ब्रेक लगाने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो अभी हमने पढ़ लिया, पहला ही सवाल था कि भाई बर्फ पर हम क्यों नहीं चल सकते, क्योंकि बर्फ में घर्षण का अभाव पाया जाता है। इसका मतलब घर्षण होगा तभी हम ब्रेक लगा पाएंगे। तो कार या बस में ब्रेक लगाने के लिए कौन उत्तरदायी है? घर्षण। सबसे अधिक उम्र में राष्ट्रपति पद को सुशोभित करने वाला व्यक्ति कौन था? यह भी हमने अभी सवाल पढ़ लिया है। सबसे कम उम्र में था नीलम संजीव रेड्डी और सबसे अधिक उम्र में कौन था? वीवी गिरी भारत के राष्ट्रपति बने थे सबसे अधिक उम्र में। तीसरा सवाल देखिए, किसमें क्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस एक होती है? तो क्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस एक होती है हाइपोक्लोरस में। किसमें होती है? हाइपोक्लोरस अम्ल के अंदर क्लोरीन की प्लस एक अवस्था होती है, ऑक्सीकरण अवस्था हाइपोक्लोरस अम्ल के अंदर। तो इसका उत्तर हो जाएगा हाइपोक्लोरस अम्ल। चौथा नंबर देखिए, पीट्रा ड्यूरा का आरंभ किसने करवाया? तो ये पीट्रा ड्यूरा होता क्या है? तो पीट्रा ड्यूरा कुछ नहीं होती है, एक कला होती है जिससे आप संगमरमर, लाल संगमरमर, सफेद संगमरमर, इनसे मूर्तियां बनाई जाती है या कोई दीवार बनाई जाती है। तो ये किसने शुरू की थी? ये मुगल काल में शुरू हुई थी। और मुगल काल में किसने शुरू की थी? जहांगीर ने शुरू की थी। ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है। तो पिट्रा ड्यूरा किसने शुरू की? जहांगीर ने की। एक कला होती है मूर्ति बनाने की, दीवार बनाने की या कुछ भी आकृति बनाने की एक कला होती है, तो शुरू की थी जहांगीर ने। फिर पांच नंबर सवाल देखिए, किस देश का राष्ट्रीय पशु कंगारू है? तो आप सब जानते हैं कंगारू तो किसका है? ऑस्ट्रेलिया का है। इसलिए ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम को कंगारू टीम के नाम से भी जाना जाता है। तो वहाँ का राष्ट्रीय पशु होता है कंगारू, जो अपने बच्चे को यहाँ पे फेफड़ों के अंदर उसके जो जाल बना होता है उसमें वो अपने बच्चे को रख सकता है कंगारू। छह नंबर सवाल देखिए, भूपट्टी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा? ये भी आज हमने कर दिया, सियाल, सीमा और निफे। और फिर अगर भूकंप के आधार पर नाम दिया जाए तो क्रस्ट या भूपट्टी, मेंटल और कोर। तो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन भूपट्टी पर क्या पाया जाता है? सबसे ज्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है भूपट्टी पर। सात नंबर सवाल देखिए, नासा के एक टेलीस्कोप केपलर मिशन का प्रमोशन, प्रमोचन कब किया गया था? तो इसका प्रमोचन हुआ है केपलर मिशन का सात मार्च दो हज़ार नौ को। कब हुआ? दो हज़ार नौ, आप ध्यान रखिए सात मार्च दो हज़ार नौ को हुआ था। तो नासा का एक टेलीस्कोप है केपलर मिशन। आपसे ये पूछा जा सकता है केपलर मिशन क्या है, तो आप कहेंगे नासा का एक टेलीस्कोप। इसका प्रमोचन कब हुआ था? तो आप कहेंगे 7 मार्च 2009 को हुआ था। फिर 8 नंबर सवाल देखिए, एलएनजी के आयात के लिए भारत में पहला एलएनजी टर्मिनल कहां पर स्थापित किया गया? तो एलएनजी के आयात के लिए हमने स्थापित किया है दाहेज के अंदर। दाहेज एक टर्मिनल है या बंदरगाह है भारत का, जो कहां पे है? गुजरात के अंदर है। गुजरात के अंदर एक बंदरगाह है दाहेज, जहां से हमने एलएनजी के लिए टर्मिनल शुरू किया है दाहेज बंदरगाह से। और दाहेज बंदरगाह अगर पूछे कहां से है तो आप कहेंगे गुजरात का है। फिर आप अगला सवाल देखिए 9 नंबर, किस वायसराय के कार्यकाल में भारत में संविधान सभा का गठन हुआ था, जिसने संविधान बनाया था भारत का? तो वो हुआ था लॉर्ड वेवल के समय। किसके समय? लॉर्ड वेवल के समय। ये लॉर्ड वेवल जो थे भारत के वायसराय बने थे 1943 में, और कब तक रहे थे? 1947 में, मार्च 1947 तक रहे थे। और फिर बाद में कौन आ गए थे? लॉर्ड माउंटबेटन आ गए थे। और संविधान सभा जो बनी थी हमारी, कब बनी थी? 1946 में। इसका मतलब संविधान सभा के समय जो वायसराय था वो कौन था? लॉर्ड वेवल था। लॉर्ड वेवल ने ही वेवल योजना लेके आए थे। वो कब लेके आए थे? 1945 में वेवल योजना आई थी। तो 1946 में हमारा संविधान सभा बनी थी और लॉर्ड वेवल जो थे उस समय भारत के वायसराय थे। फिर अगला सवाल देखते हैं, किस देश का राजनीतिक दल बाथ पार्टी है? बाथ पार्टी किसका है? इराक का। ये भी अच्छा पूछा जाता है, बाथ पार्टी किसका है? इराक का है। बीजेपी और कांग्रेस किसका है? भारत का, ये तो सब जानते हैं। उसी प्रकार बाथ पार्टी है इराक का। आवर्त बीजी या एंजियोस्पर्म के किस कुल से नारियल संबंध होता है? तो एक आवर्त बीजी का एक प्रकार होता है पोलमी, उससे संबंधित होता है नारियल। तो आपको ये थोड़ा याद रखना है, पोलमी जो होता है आवर्त बीजी का एक प्रकार होता है एंजियोस्पर्मी का, उसमें नारियल उससे संबंधित होता है पोलमी से। फिर आप आगे का सवाल देखिए, आगे आपका सवाल है 12 नंबर सवाल देखिए, अब तक सर्वाधिक व्यक्ति जो बतौर राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं किस राज्य से थे? तो सबसे ज्यादा राष्ट्रपति देने वाला राज्य कौन सा है? तो आप कहेंगे सबसे ज्यादा राष्ट्रपति दी है तमिलनाडु ने। भारत को सबसे ज्यादा राष्ट्रपति किस राज्य ने दिया है? तमिलनाडु ने दिया है। कौन कौन थे? जैसे वीवी गिरी, वो भी तमिलनाडु से, अब्दुल कलाम, वो भी तमिलनाडु से थे, आर वेंकट रमन, वो भी तमिलनाडु से थे, और सर्वपल्ली राधाकृष्णन, वो भी तमिलनाडु से थे। तो कुल मिलाकर के तमिलनाडु से 4 राष्ट्रपति हमको मिल चुके हैं। तो सबसे ज्यादा कौन सा राज्य है जिसने हमें राष्ट्रपति दिए हैं? तो आप कहेंगे तमिलनाडु। अगर मैं आपसे पूछूं सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री किसने दिए, तो सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री दिए हैं यूपी ने। भारत को सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री दिए यूपी ने दिए। लगभग 9 प्रधानमंत्री भारत के जो थे वो यूपी से थे, और 4 राष्ट्रपति कहां से थे? तमिलनाडु से सर्वाधिक। और अभी जो हमारे राष्ट्रपति हैं वो कौन है? रामनाथ कोविंद है। वो कहां से हैं? वो यूपी से हैं। रामनाथ कोविंद कहां से हैं? यूपी से हैं। और अभी जो प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी, सब जानते हैं कहां से हैं? गुजरात से हैं।
फिर अगला सवाल हम देखते हैं, चिड़िया का आकाश में उड़ना न्यूटन के गति के किस नियम से संबंधित है? इसका मतलब चिड़िया क्या करती है, पंख को ऐसे करती है, क्रिया करती है, उससे उसको प्रतिक्रिया मिलती है। इसका मतलब क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो न्यूटन का कौन सा नियम हो गया? तीसरा नियम। कल हमने पढ़ा था न्यूटन का पहला नियम क्या होता है? जड़त्व का नियम। न्यूटन का पहला नियम होता है जड़त्व का नियम, दूसरा होता है बल का नियम, और तीसरा क्या होता है? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो चिड़िया इसी से उड़ती है, क्रिया प्रतिक्रिया। या पूछ ले रॉकेट कैसे उड़ता है, तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है। तो ये भी सवाल अच्छा बनता है, रॉकेट वाला भी। चौदह नंबर सवाल देखिए, जिस समय कैबिनेट मिशन भारत आया था, कब आया था? 1946 में संविधान सभा बनाने के लिए। उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था एटली। कौन था? एटली उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। संविधान सभा 1946 में आई थी। तीन लोगों को उन्होंने भेजा था। किस किस को भेजा था? सर पैथिक लॉरेंस को, एबी अलेक्जेंडर को और क्रिप्स को। तीन लोगों को भेजा था संविधान सभा भारत में बनाने के लिए, और उस समय वहां का प्रधानमंत्री था एटली था। फिर अगला सवाल देखिए, सीबीआई किस देश की गुप्तचर संस्था है? सीबीआई तो भारत की है, तो सीबीआई किसकी है? सीबीआई है भारत की, और पूरा नाम क्या है? Central bureau of investigation. सबसे अच्छा इस पे सवाल और बन सकता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस के अंदर सीबीआई की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर सीबीआई का मुख्यालय है। तो सीबीआई है भारत की। फिर अगला सवाल देखिए आप, पृथ्वी का कोर किस रूप में है? यह भी सवाल आज हमने कर दिया था। पृथ्वी का कोर, यानी कि भाई एक होता है क्रस्ट होता है, एक मेंटल होता है, एक कोर होता है। तो कोर किससे बना होता है? द्रव से बना होता है। बाकी दोनों जो होते हैं वो ठोस से बने होते हैं। सत्रह नंबर सवाल आप देखिए आपकी स्क्रीन पे है, आधुनिक विश्व की प्रथम राजनीतिक चिंतक किसे माना जाता है? आधुनिक विश्व के प्रथम राजनीतिक चिंतक थे मैकियावेली। कौन थे? मैकियावेली। ये भी अच्छा सवाल है, मैकियावेली थे। ये मैकियावेली कहां से थे? इटली से थे, लगभग सोलहवीं, पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के थे मैकियावेली, इटली के थे, जिन्हें आधुनिक पॉलिटिशियन कहा जाता है, जिनके आधुनिक निर्माण के पॉलिटिशियन माना जाता है मैकियावेली को, और इटली के थे। फिर अगला सवाल देखिए आप, अठारह नंबर सवाल है, किस वर्ग के देशों के साथ भारत का सर्वाधिक आयात व्यापार है? तो किस वर्ग के देशों के साथ? तो आप पहले सोचिए कि भारत सबसे ज्यादा आयात किस चीज का करता है? तो भारत सबसे ज्यादा आयात पेट्रोल का करेगा, डीजल का करेगा, यानी कि ईंधन का ज्यादा करेगा, एलपीजी वगैरह इन गैसों का ज्यादा करेगा। तो ये गैसें जो देता है उन देश के समूह को कहा जाता है ओपेक। उन देश के समूह को क्या कहते हैं? ओपेक के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर बारह कंट्री होती है, ओपेक बारह कंट्री होती है, और इसका मुख्यालय है वियना, ऑस्ट्रिया के अंदर। तो इसका मतलब इस सवाल का जवाब हो गया, किस वर्ग के देशों के साथ भारत का सर्वाधिक आयात व्यापार होता है? तो आप कहेंगे ओपेक देश, और इसके सदस्य देश कितने हैं? बारह। ये सब अपने पेट्रोल ईंधन वगैरह देते हैं।
और इनका मुख्यालय कहाँ है? वियना, ऑस्ट्रिया के अंदर। 19 नंबर सवाल देखिए, वेवल प्लान की घोषणा लॉर्ड वेवल ने कब की थी? तो वेवल प्लान की घोषणा हुई है 14 जून 1945 को। 14 जून 1945 को वेवल प्लान हुआ था। लगभग उस समय अपना द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया था और उन्होंने कहा था कि अब वेवल योजना में उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि हम आपके लिए संविधान सभा बनाएंगे, वो उन्होंने बनाई भी 1946 के अंदर। फिर उन्होंने कहा कि कार्यकारिणी जो परिषद होगी वॉइसराय की, उसके अंदर हिंदू और मुस्लिमों का अनुपात हम समान रखेंगे और जो आपके नेता हमने जेल में डाले उनको भी रिहा करेंगे। और इस वेवल योजना समाप्त होने के बाद हम एक शिमला सम्मेलन का आयोजन भी करेंगे जहां आपके सारे मुद्दे सुने जाएंगे। तो इस तरह से वेवल योजना की डेट आप ध्यान रखें 14 जून 1945। बीसवां सवाल देखिए, CIA किस देश की गुप्तचर एजेंसी है? CIA, दो एजेंसियां ध्यान रखें, CIA और FBI, ये दोनों कहां की है? अमेरिका की है। CIA और FBI दोनों गुप्तचर एजेंसियां कहां की है? अमेरिका की। CIA का पूरा नाम होता है central intelligence agency, central intelligence agency. और FBI का होता है फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। जैसे CBI भारत का होता है वैसे ही FBI कहां का होता है? अमेरिका का। और CIA भी कहां का है? अमेरिका की गुप्तचर एजेंसी है। तो आज हम इतने सवाल करेंगे, आप इनके आंसर यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आपको ये पसंद आ रहा है वीडियो तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके दूसरों से भी करवाएं और दूसरे स्टूडेंट्स का भी हेल्प करें। तो बहुत बहुत धन्यवाद।